नमस्कार, मैं हूं आदित्य सिंह और आप देख रहे हैं BHU पाठशाला। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के सत्र 2020-21 की यूजी कोर्सेज़ की काउंसलिंग प्रोसेस को स्टेप वाइज समझेंगे। आप सभी जानते हैं कि ये काउंसलिंग ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड दोनों में हो रही है, तो दोनों मोड के प्रोसेसेस को हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो चलिए बिना देरी के हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। पहली पॉइंट है read all guidelines regarding the required documents very carefully as mentioned in the call letter. आप सभी गाइडलाइन को बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। उसके बाद दूसरी पॉइंट ये है, student opting for online mode will be given five days from the date of receipt of call letters to fill preference entry and uploading documents. आप ध्यान देंगे कि जो भी स्टूडेंट्स यानी कि जो भी छात्र ऑनलाइन मोड में अपनी काउंसलिंग कराना चाहते हैं उनको पाँच दिनों का समय मिलेगा। वह पाँच दिन का समय कब से मिलेगा? जिस दिन से वो कॉल लेटर को रिसीव हो जाएगा उनको, यानी कॉल लेटर जिस दिन उनको रिसीव हो जाएगा उसके आगे से यानी उसके उस दिन से पाँच दिन उनको समय मिलेगा। तब तक वो अपना प्रेफरेंस एंट्री और डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पोर्टल पर अपलोड कर सकते हैं। तीसरी पॉइंट ये है, आप कॉल लेटर को जो है यूजी स्टूडेंट लॉगिन सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। BHUonline.in के जो पोर्टल है उस पर जो यूजी स्टूडेंट लॉगिन सेक्शन है वहाँ से आप कॉल लेटर को डाउनलोड कर पाएंगे। फोर्थ पॉइंट ये है कि आप bhuonline.in को रेगुलरली विजिट करते रहिए, क्योंकि जो भी अपडेट है वहाँ से आपको मिलेंगे। अब हम आगे देखते हैं। देखिए हमारा अगला है कि डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या ज़रूरी है अगर हम ऑनलाइन काउंसलिंग करना चाहते हैं। आप ध्यान से समझ लीजिए, आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए दो कॉलम मिलेंगे, एक मैंडेटरी और एक ऑप्शनल डॉक्यूमेंट्स। तो मैंडेटरी क्या-क्या है ये चीज़ आप समझ लीजिए। पहले आपको हाई स्कूल टेंथ की मार्कशीट बिल्कुल कंपलसरी है या पासिंग सर्टिफिकेट हो। ये किस लिए कंपलसरी है? क्योंकि ये डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट का काम करेगा। फिर आपका बारहवीं का मार्कशीट क्लास ट्वेल्थ का, अगर कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट आपको अगर आपने वहाँ दावा किया है कि आपको उसका आरक्षण चाहिए या छूट चाहिए तो आपको वहाँ पे अपलोड करना होगा। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट अगर आपने आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दावा किया है, क्लेम किया है, तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट भी वहाँ पे लगाना होगा। पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट जो कि मेडिकल सर्टिफिकेट कहा जाता है, सी एम ओ के द्वारा वो बनाया जाता है, वो भी अगर आप P W D category claim करते हैं तो। उसके बाद BHU एम्प्लाई वार्ड, जो लोग एम्प्लाई वार्ड हैं उनके लिए ये, ये इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल नेसेसरी है। और एनेक्सर टेन, देखिए ये डिक्लेरेशन जो है जो लोग भी ऑनलाइन काउंसलिंग करा रहे हैं उनको ये फिल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये सब चीज़ें थी, आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखिएगा। अब हम आगे चलते हैं कि कैसे प्रोसेस को हम समझेंगे। देखिए कैसे स्टेप बाय स्टेप हमको क्या-क्या करना है। देखिए सबसे पहले हम BHU online dot in पर विजिट करेंगे। उसके बाद हमें ऐसा एक इंटरफेस दिखेगा, काउंसलिंग पोर्टल 2020 करके। काउंसलिंग पोर्टल पे हम क्लिक करेंगे। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें कुछ ऐसा स्क्रीन खुल के दिखेगा। अब ऐसे इंटरफेस पे हमको क्या करना होगा, यूजी स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करना होगा। जब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हम आगे जाएंगे। उससे पहले मैं बता दूंगा, अगर आप अपना शेड्यूल देखना चाहते हैं तो यूजी ओपन शेड्यूल पे क्लिक करके देख सकते हैं। अब यहाँ से हम जैसे ही यूजी स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करेंगे हमको कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के दिखेगा। वहाँ पे हमको क्या करना होगा, साइन इन पे क्लिक करके अपने पर्टिकुलर यानी ईमेल आईडी और पासवर्ड को फिल करके फिर वहाँ से हमको साइन इन करना होगा। उसके बाद हमें कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब ये डैशबोर्ड आपका खुल चुका है। यहाँ पर कुल छः आइकन आपको दिख रहे होंगे, आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे हैं। ऐसे ही आपको सबसे पहले कॉल लेटर पर क्लिक करना है कि आपका कॉल लेटर पर क्लिक करके आप देख पाएंगे कि आपकी काउंसलिंग किस डेट को है, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या गाइडलाइंस उसमें लिखा हुआ है। उसके बाद आप प्रेफरेंस एंट्री पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही प्रेफरेंस एंट्री पर क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का स्क्रीन दिखेगा। देखिए यहाँ पे आपको कोर्स सेलेक्ट करना है। अगर आपने एक फॉर्म भरा है तो एक ही कोर्स यहाँ पे दिखेगा। अगर आपने अनेक फॉर्म भरे हैं तो वो पूरा यहाँ पे इस स्क्रीन पे दिखेगा कि आप दो तीन जो भी फॉर्म भरे हैं वो, वो आपको दिखेगा। आप जो भी फॉर्म भरे हैं या फिर जिसका भी प्रेफरेंस एंट्री भरना चाहते हैं उस पर गो पे क्लिक करेंगे। यहाँ गो पे क्लिक करने के बाद कुछ आपको ऐसा स्क्रीन दिखेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझना है चीज़ों को। जब आपको enter percentage of marks of the qualifying exam, तो देखिए सबसे पहले क्या आ रहा है आपको काउंसलिंग मोड। यहाँ पे आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी आप चूज़ करना चाहते हैं बिल्कुल ध्यानपूर्वक चूज़ कीजिएगा। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये आता है, percentage of marks in the qualifying exam, यानी कि जो क्लास ट्वेल्थ की मार्क्स है आपकी उसको भरना है। यहाँ पे आप बिल्कुल भी गलती मत करिएगा। देखिए, और ये जो क्वालिफाइंग एग्ज़ाम का मार्क्स है वो आपको दो डेसिमल प्लेस तक भरना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आपका अस्सी दशमलव दो जीरो है तो आप केवल एटी पॉइंट टू नहीं लिख के छोड़ेंगे, आप एटी पॉइंट टू जीरो वहाँ पूरा लिखेंगे, ठीक है। बिल्कुल क्लियर है यहाँ तक। अब हम आगे चलते हैं कि आगे गो पे क्लिक करेंगे, उसके बाद चीज़ें क्या होंगी इसको हम समझते हैं। देखिए जैसे ही हम गो पे क्लिक करेंगे, और एक चीज़ और देख लीजिए, ये जो है ऑनलाइन मोड के लिए मैं बता रहा हूँ। ऑफलाइन मोड के लिए क्या करना है, आप जैसे ही वहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे आपको एक इंटरफेस दिखेगा। आप वहाँ पे हॉस्टल रिक्वायरमेंट के लिए यस या नो क्लिक करेंगे और उसके बाद अपने प्रेफरेंस एंट्री को भरेंगे, सेव करके छोड़ देंगे। बाकी आपको क्या करना होगा, आप एंटी डोजियर फॉर्म और जो Anti Ragging फॉर्म है उसको डाउनलोड करके आप उसको फिल करके आपको जिस दिन भी काउंसलिंग के बुलाया गया है आप वहाँ पे अपने काउंसलिंग मेन्यू पे पहुँच जाएंगे। वो भी चीज़ मैं आपको आगे बताऊँगा, लेकिन मैं पहले यहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग मोड के लोगों को पहले बताना चाहूँगा। देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड का एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पे कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स का, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि एक सेक्शन है मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स का। यहाँ पे मैंडेटरी क्या है, आपका हाई स्कूल का सर्टिफिकेट जो कि डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट का काम करेगा, इंटरमीडिएट की मार्कशीट, वहाँ पे इंटरमीडिएट की मार्कशीट अगर आपके पास नहीं आई हुई है बोर्ड के द्वारा तो आप वहाँ पे ऑनलाइन मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप कोई भी O B C S T या कुछ भी क्लेम करते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना होगा O B C S C S S T के लिए। अगर आप E W S category claim करते हैं तो आपको यहाँ पे एक सेक्शन आपको दिखेगा, उसको आपको अपलोड करना होगा। फिर एन एक्स एस आर टेन, मैंने आपको बताया है कि आपको ये जो एन एक्स एस आर टेन है वो जो लोग भी काउंसलिंग करा रहे हैं ऑनलाइन उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। और देखिए इन डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हुए आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक अपलोड करेंगे, ऐसा ना हो कि आप टेंथ की मार्कशीट जहाँ पे अपलोड करनी है वहाँ पे आप ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक इन चीज़ों को अपलोड करेंगे। आप जैसे ही अपलोड करेंगे यहाँ पे आपको दिखने लगेगा कि आप क्या फाइल, कौन सा फाइल आपने अपलोड किया हुआ है। फिर हम आगे देखते हैं कि एन एक्स एस आर टेन क्या है, उसको मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए एन एक्स एस आर टेन यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप ध्यानपूर्वक इसको देख लीजिए एक, एक दो सेकंड में जल्दी जल्दी, फिर मैं आपको इसका लिंक टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूँगा। अब मैं बात करूँ कि आपको ये बिल्कुल ध्यानपूर्वक भरना है और कैसे भरना है। आप यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे और उसके बाद सन ऑफ माता जी का नाम या अपने पिताजी का नाम, फिर रेजिडेंट कहाँ के रहने वाले हैं, उम्र क्या है, फिर डेट, और उसके बाद फिर अपना यहाँ पे name, U T, P T, roll number जो भी है, कोर्स क्या है आपका, फैकल्टी क्या है, ये सब चीज़ें आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देख पाएंगे। मैं आपको टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ दे दूँगा। उसके बाद मैं आगे बात करता हूँ, कुछ डॉक्यूमेंट्स ऑप्शनल हैं, यानी जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। ऑप्शनल में क्या क्या है, TC, character certificate, migration, anti ragging, residence cum dossier form और अंडरटेकिंग। देखिए इन डॉक्यूमेंट्स को आप, ये ऑप्शनल है, बहुत ही मैंडेटरी नहीं है, आप बाद में भी इसको जमा कर सकते हैं। अगर आपके पास हो तो आप अभी इसको अपलोड कर दीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखिए Anti Ragging डिक्लेरेशन और ये रेसिडेंस कम डोजियर फॉर्म, इसके लिए इससे भी मैंने आपको एक वीडियो बना दिया है और उसका लिंक यानी कि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। और ये दोनों फॉर्म कहाँ मिलेंगे आपको, वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे आपको, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। अब हम बात करते हैं, ये डाउनलोड अंडरटेकिंग दिया हुआ है, ठीक है। तो जब डाउनलोड अंडरटेकिंग यानी उसको डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको प्रिंट आउट करके उसको फिल करके फिर हम अपलोड कर देंगे। उसके बाद अपलोड ऑल डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देंगे। तो हम देखिए ये अंडरटेकिंग कैसा दिखेगा आपको, मैं दिखाता हूँ। देखिए इस प्रकार आपको ये अंडरटेकिंग दिख रहा होगा, undertaking for TC, migration, CC और जो भी है पूरा आप डिटेल्स को देख पाएंगे। आपको बहुत ही आसानी से भरना है, इसमें कुछ बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं हैं। और जो भी डॉक्यूमेंट्स नहीं आपको ये चीज़ें भर के आपको फिर वहाँ पे स्कैन करके अपलोड कर देना है, ठीक है। और जो भी डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं वो आप बिल्कुल भी उसमें कोई गलती नहीं करेंगे। ये सब चीज़ें जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आप पहले स्कैन करके रख लेंगे, उसके लिए उसके बाद आप ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट में अपलोड कर देना है। उसके बाद हम आगे चलते हैं।
हमारा आगे क्या प्रोसेस होगा, जैसे ही हम आगे जाएंगे तो हमको कुछ इस प्रकार का एक इंटरफेस खुल के दिखेगा। आप देखिए, सबसे पहले आपको परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो भी आपने फिल किया होगा वो दिखेगा। आप अगर हॉस्टल लेना चाहते हैं तो आप येस कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद अगर यहाँ पे आप कोई सब प्रेफरेंस इंटरचेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको सेक्शन बना हुआ है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने प्रेफरेंस को भर लेंगे वहाँ पे कि कौन सा सब्जेक्ट आपको क्या पढ़ना है। देखिए, अगर मैं आर्ट्स और सोशल की बात करूँ तो जो कॉम्बिनेशन होता है उसमें जो फर्स्ट सब्जेक्ट होता है वो आपका ऑनर्स सब्जेक्ट होता है। और मैं साइंस की बात करूं तो साइंस में वहाँ पे आपको सब्जेक्ट दे देगा कि मान लीजिए कंप्यूटर साइंस है, उसके साथ आप क्या पढ़ना चाहते हैं इस प्रकार वहाँ पे, तो वो अलग-अलग कोर्सेज़ के लिए अलग-अलग तरीके से प्रेफरेंस एंट्री बनी हुई है, ठीक है। तो उसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही चीज़ें आसान हैं, बस आप समझने का प्रयास कीजिए। देखिए, यहाँ पे आपको विभिन्न प्रकार के तमाम आपको यहाँ पे प्रेफरेंस एंट्री में सेक्शंस दिख रहे होंगे, तो उसको आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे वाइट हो जाएगा और यहाँ पे आपका जो है वो ब्राउन हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें थी। आप जैसे ही इस मान लीजिए आपने इसको ए I H C और इंग्लिश ज्योग्राफी सेलेक्ट कर लिया तो ये आपका ब्राउन हो चुका है। इन सबको आपने सेलेक्ट नहीं किया तो ये सब चीज़ें अभी जो है वो ब्राउन ही बनी हुई हैं, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन सेलेक्टेड है और ये कॉम्बिनेशन का ऑप्शन है, दोनों इधर उधर दिख रहा है। मान लीजिए आपको चेंज करना है कि आप यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन वन है उसको आप चेंज करना चाहते हैं फोर्टी टू से, तो आप यहाँ पे वन लिख देंगे और यहाँ पे फोर्टी टू, उसके बाद आप चेंज पे क्लिक कर देंगे तो आपका बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो ये प्रोसेस थी। अगर मैं बात करूँ कि एम एम बी के लिए जो गर्ल्स हैं उनको क्या दिखता है, तो उनको भी कुछ ऐसा ही इंटरफेस दिखेगा, बस उसमें एम एम बी के ऑप्शंस जो हैं वो आपको भी दिखेंगे साथ ही साथ। जैसे देखिए ये सब एफ एम एम सी जो है, एफ एम सी जो है ये फैकल्टी इन मेन कैंपस वाला आपको प्रेफरेंस दिख रहा है, और साथ ही साथ गर्ल्स के लिए यहाँ पे एम एम बी का भी प्रेफरेंस आपको दिख रहा होगा जो कि ब्लू कलर में है, ठीक है, स्काई ब्लू या जो भी कलर है आप समझ सकते हैं, आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। तो कोई आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। जैसे ही आप इसको प्रेफरेंस एंट्री को भर लेंगे उसके बाद आपको कुछ ऐसा स्क्रीन दिखेगा। अगर आप आर्ट्स के लिए हैं तो आपको लैंग्वेज प्रेफरेंस भी भरना होता है, और आप सोशल के लिए हैं तो लैंग्वेज के साथ साथ आपको एंसिलरी भी भरना होता है। तो इन सब चीज़ों को भी आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। देखिए जो लैंग्वेज प्रेफरेंस आप भरेंगे उसको एक बार ध्यान से भरेंगे, क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए आपने इंग्लिश सुना है लैंग्वेज में और आपको English as a core subject मिल गया अगर, तो आपको इंग्लिश यहाँ पे नहीं मिल पाएगा। तो ये सब चीज़ें आप बस ऐसे ही सीरियल वाइज डाल देंगे, उसके बाद जाके आप ऑफलाइन भी चीज़ों को वहाँ पे क्लियर कर पाएंगे जब फैकल्टी में आप आएंगे। तो ये चीज़ें थी। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे सेव कर देंगे। सेव पे क्लिक करेंगे तो उसको उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। ऐसा क्या दिख रहा है अब ध्यान से देखिए। प्रेफरेंस एंट्री आपने पूरी भर दी हुई है, इसमें कोई समस्या नहीं है आपको। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको बुरा दिख रहा है कि आपने क्या-क्या कॉम्बिनेशन लगाया है, उसका ऑर्डर क्या है, serial wise one two three four five जो भी है आपका, ये सब चीज़ें आपके दिख रही हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए जैसे ही ये सब चीज़ें आपकी हो गई, आप उसको जो ये आपका प्रेफरेंस एंट्री है, आप इसको जो है सेव भी कर सकते हैं, सेव या फिर प्रिंट आउट भी कर सकते हैं एज अ प्रूफ कि मैंने क्या क्या सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, अब आप ये पूरी प्रोसेस को कंप्लीट कर चुके हैं। अब क्या करना है कि आप, आपके मन में एक जिज्ञासा आएगी कि हमारी काउंसलिंग की स्टेटस क्या है। तो काउंसलिंग की स्टेटस जो है आपको इस प्रकार दिखेगी। देखिए, आप जब ये सब चीज़ें भर लेंगे तो उसके बाद आप आएंगे डैशबोर्ड पे। अपने डैशबोर्ड पे जैसे ही आएंगे तो ये सब आइकन आपको दिख रहे हैं, आपको नीचे स्टेटस करके एक सेक्शन दिख रहा है। अब यहाँ पे देखिए आप, आपने कौन सा मोड चूज़ किया है ये आपको दिख जाएगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन। अगर आपने ऑनलाइन चूज़ किया है तो डॉक्यूमेंट अपलोड में आप, आपको यहाँ पे अपलोडेड या फिर कंप्लीट दिखाएगा। देखिए प्रेफरेंस आप यहाँ आपने भर चुका है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट दिखा रहा है। उसके बाद प्रेफरेंस लॉक्ड, जब काउंसलिंग आपकी हो जाएगी, जिस डेट को आपको काउंसलिंग रहेगी उस दिन शाम को या फिर जब काउंसलिंग हो जाएगी उसके तुरंत बाद आपको यहाँ दिखने लगेगा कि हाँ आपने प्रेफरेंस जो है आपके काउंसलर ने वहाँ पर लॉक कर दिया हुआ है। फिर वेरिफिकेशन में आपको दिख जाएगा कि आपकी जो कमेटी है वो उसने क्या कार्य किया है वेरिफिकेशन में, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है, फिर क्या सब कुछ ओके है, तो वहाँ पे ओके लिख के आ जाएगा। उसके बाद रिजल्ट आपका आ जाएगा जब काउंसलिंग प्रोसेस खत्म होगी कि आपको ये सब्जेक्ट अलॉट हो गया। तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझिए, आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगी। आप बिल्कुल चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए, उसके बाद आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होने वाली है। और देखिए जब ये सभी चीज़ें हो जाएंगी तो आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझ लीजिए कि आपने जो कुछ भी किया है उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेज ये आता है आपका फ़ीस सबमिशन का। अगर आप फ़ीस सबमिशन में थोड़ा भी गलती करते हैं तो आपके लिए समस्या हो सकती है। आप सबसे पहले क्या करेंगे कि जिस दिन भी आपकी काउंसलिंग है उस दिन, यानी कि मान लीजिए आज अगर आपके पास आज 16 तारीख है, 16 अक्टूबर को अगर आपकी काउंसलिंग है तो 16 अक्टूबर को शाम 5 या 6 बजे के बाद आप रेगुलरली काउंसलिंग पोर्टल को विजिट करते रहिए, क्योंकि आपको फ़ीस पेमेंट का ऑप्शन आएगा। वो फ़ीस पेमेंट का ऑप्शन केवल 24 घंटे के लिए होता है, वो एक्सटेंड नहीं होता है किसी भी कंडीशन में। तो आप बिल्कुल उसी समय में, निर्धारित समय में अपने फ़ीस को पेमेंट करेंगे। और देखिए एक चीज़ और है कि जब आप काउंसलिंग को विज़िट करेंगे तो आपको सब चीज़ें आसानी से, जो काउंसलिंग पोर्टल पर विज़िट करेंगे तो सब चीज़ें आपको आसानी से दिखती रहेंगी। तो इसलिए मैं आपको सलाह दूंगा कि जब आपकी काउंसलिंग हो, जिस डेट को आपकी काउंसलिंग हो, आप क्या करेंगे उसके बाद से आप बिल्कुल एक्टिव हो जाइए, सुपर एक्टिव हो जाइए। उसके बाद पाँच या छः बजे से आप रेगुलरली विजिट करते रहिए। उसके बाद फीस पेमेंट का ऑप्शन आपको पास आएगा। देखिए पहला पॉइंट हमारा यहाँ है फीस सबमिशन में कि check the status of course subject allotment at your student counselling portal daily from the date of counselling. जो चीज़ें मैंने आपको बताई है कि आपका कॉल लेटर में जब से काउंसलिंग हो जाए उसके बाद पाँच या छः बजे से शाम से आप चीज़ों को देखते रहिए। सेकंड पॉइंट ये है कि after allotment of the course और सब्जेक्ट, जब आपको कोर्स या फिर सब्जेक्ट अलॉट हो जाए तो आप ऑनलाइन पेमेंट के लिए जा सकते हैं। और देखिए बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में कुछ बैंक के सेंटर भी हैं जहाँ पे आप फ़ीस जमा कर सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट के लिए जाइए, ये आपको ज़्यादा सुविधाजनक होगा। देखिए मैंने आपको बता दिया पहले ही चौबीस घंटे ही होते हैं आपको फ़ीस पेमेंट करने के लिए, तो ये बात आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे, अदरवाइज़ आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। अब देखिए फ़ीस पेमेंट आपका हो गया, आप उसके बाद वेट करेंगे। लॉक और अपग्रेडेशन का अगर सिस्टम आएगी, जैसे ही फ़ीस पेमेंट हो जाएगी उसके बाद आपकी चीज़ें बिल्कुल जो है वो सामान्य तरीके से चलती रहेंगी। अब लॉक और अपग्रेडेशन की बात आएगी तो अगर आप जो भी कोर्स या फिर जो भी कॉम्बिनेशन आपको अलाट हुआ है, अगर आप उससे सेटिस्फाइड हैं तो आप क्या करेंगे, जो एडमिशन कमेटी की जो ईमेल है उसको आप ईमेल कर देंगे कि सर ये मेरा जो कॉम्बिनेशन मिला है मैं उससे सेटिस्फाइड हूँ और इसको आप लॉक कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद अपग्रेडेशन के लिए आपको क्या करना होगा, आप वेट करेंगे। ये नहीं कि आप पैनिक होंगे, इधर उधर कॉल करेंगे, बिल्कुल नहीं। आप वेट करेंगे, नेक्स्ट राउंड तक आप वेट करेंगे कि आपको क्या होती है, आपकी स्टेटस की में चेंज होता है फिर नहीं होता है। अगर सीटें बची होंगी तो आपको जो सब्जेक्ट चाहिए वो आपको दे दिया जाएगा। अब देखिए लॉकिंग जब हो जाएगी आपके कोर्स या सब्जेक्ट की तो आपको फाइनल एडमिशन एडमिट कार्ड आता है जो आपको पोर्टल पे विजिट मतलब विजिट करने पे दिखेगा। फिर आप क्या करेंगे कि जो फाइनल एडमिट कार्ड है उसमें जो डेट लिखा हुआ है उस डेट को आप डिपार्टमेंट या कॉलेज या फैकल्टी में आप वहाँ पे रिपोर्ट करेंगे अपने एडमिशन लेटर या जिसको आप एडमिट कार्ड कहते हैं उसको लेके, और वहाँ पे आप अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेके विज़िट करेंगे। आप एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि आपको सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो वहाँ पे लेके विज़िट करना होगा। तो आप इस प्रकार पूरी प्रक्रिया को समझ पाए होंगे। मुझे उम्मीद है आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स में भी संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ जो आपकी काउंसलिंग कमेटी है, आपके कॉल लेटर में उनका ईमेल और कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप वहाँ भी बिल्कुल ध्यानपूर्वक उनसे कॉल करके जो भी आपके टीचर्स एंड काउंसलर्स हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं। लेकिन देखिए आप जब भी कॉल करिए, जब भी संपर्क करिए तो एक वैलिड रीजंस के साथ संपर्क करिए, क्योंकि वहाँ भी लोगों की एक तरीके से काफ़ी प्रेशर है कि का, काम ज़्यादा है, तो इसलिए आप बिल्कुल पैनिक नहीं होइए, प्रोसेस को समझिए ध्यानपूर्वक। और देखिए एक चीज़ और है, ऑनलाइन मोड के जितने भी लोग हैं उनको काउंसलिंग लेटर रिसीव होने के पाँच दिनों के अंदर अपनी सभी चीज़ें कर लेनी है। तो ये सब चीज़ें थी। और ऑफलाइन मोड में बहुत कुछ नहीं करना है, प्रेफरेंस एंट्री फिल कर लीजिए आप, Anti Ragging फॉर्म फिल कर लीजिए, डोजियर फॉर्म फिल कर लीजिए, उसके बाद आप काउंसलिंग मेन्यू पे जिस दिन भी आपकी काउंसलिंग है उस दिन विजिट कर लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कोई समस्या नहीं होगी। अगर कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में संपर्क कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।